Hey guys welcome back to another brand new video. और गाइज आज की इस वीडियो के अंदर जो हम बात करने वाले हैं डेटा यूजेस के बारे में, क्योंकि गाइज आप लोगों को पता होगा कि यार Xiaomi के अब जो अपकमिंग अपडेट के साथ जो यार यहाँ पर जो डेटा का जो शो होता था, डेटा यूजेस डेली हम डेटा कितना यूज़ कर रहे हैं या फिर मंथली कितना यूज़ कर रहे हैं, वो जो आजकल देखने को नहीं मिलता है। जैसे कि ये जो न्यू Miui 12 का कंट्रोल सेंटर आया है उसके अंदर जो यार हमें जो है देखने को नहीं मिलता। अब जो यार चाइना के अंदर देखने को मिल जाता है पर इंडिया के अंदर अभी तक देखने को नहीं मिलता। और बोला तो गया था कि भाई Miui 12.5 के साथ या फिर Miui 13 के साथ देखने को मिलेगा, लेकिन गाइज अभी तक भी हमें ये जो देखने को नहीं मिला। तो गाइज आज की इस वीडियो के अंदर जो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप जो किस तरीके से इसे यूज़ कर सकते हैं। और काफ़ी लोग जो यार यहाँ पर जो रूट मेथड ट्राई नहीं करना चाहते, तो इसलिए मैं खास करके ये वीडियो लाया हूँ जिसके अंदर जो without root आप लोगों को बताऊँगा। आप लोगों का फ़ोन का बूट लोडर भी अनलॉक नहीं होगा तो भी कोई टेंशन की बात नहीं है। काफ़ी लोग जो यार रूट मेथड से करते हैं, लेकिन जिनको रूट नहीं करना उनके लिए स्पेशली ये वीडियो है। अब जो गाइस यहाँ पर जो आप लोगों को डायरेक्टली अपना डेटा यूजेस देखना होगा तो आप जो सेटिंग के अंदर जाकर भी देख सकते हैं यहाँ पर जो डेटा यूजेस कितना आप लोगों ने यूज़ किया है। और यहाँ से जो आप लोगों को सिंपली जो सिक्योरिटी ऐप्स के ऊपर जाकर शॉर्टकट के अंदर जाकर यहाँ पर जो डेटा यूजेस का ऑप्शन होगा, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके जो आप डेटा यूजेस वगैरह यार यहाँ पर जो है ऐड कर सकते हैं, या फिर आप लोगों को डायरेक्टली मैनेज शॉर्टकट के ऊपर चले जाना है और यहाँ से डेटा यूजेस वाले ऑप्शन को सिंपली यहाँ पर इनेबल कर लेना है। जैसे आप इनेबल करोगे तो यहाँ पर जो एक डेटा यूजेस का शॉर्टकट बन जाता है और यहाँ से जो एग्री करोगे तो यहाँ पर आप लोगों का सब कुछ जो डेटा अब जो यहाँ से जितना भी आप यूज़ करोगे वो जो यहाँ पर देखने को मिल जाए। जैसे कि मेरा जो देख सकते हैं three hundred fifty three M B यहाँ पर यूज़ दिखा रहा है। सिंपली आप लोगों को कुछ नहीं करना है, ऐसे आ जाना है और यहाँ पर आप लोगों को देख सकते हैं। बट ये तो गाइस ये जो है सिक्योरिटी ऐप से हो चुका है। अब जो आप लोगों को कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल तो नहीं करना है, लेकिन आप लोगों को अगर ये पसंद नहीं है तो आप लोगों को और एक मेथड बता देता हूँ। तो आप लोगों को सिंपली जो इसे रिमूव भी कर सकते हैं आपको पसंद नहीं है तो। अब जो गाइस नेक्स्ट आप लोगों को बता देता हूँ, अगर आप लोगों को ये मेथड पसंद नहीं आया तो आप लोगों को सिंपली जो अपने जाना है यहाँ पर और यहाँ पर विजेट के अंदर जाके यहाँ पर आप लोगों को होम स्क्रीन के ऊपर अपने विजेट कोई भी ऐड कर लेना है। जैसे कि ये जो विजेट मैं ऐड कर लेता हूँ, क्योंकि ये विजेट आप ऐड करोगे तभी जो आपके होम स्क्रीन के ऊपर जो वो डेटा यूजेस वाला विजेट आ जाएगा डायरेक्टली होम स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ पर इसे ऐड करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। Then आप लोगों को सिंपली जो अपने थीम स्टोर के ऊपर चले जाना है और थीम स्टोर के ऊपर चले जाने के बाद आप लोगों को कुछ थीम्स जो मैं आप लोगों को बताऊंगा, जैसे कि यहाँ पर मेरे पास जो चार थीम है, चारों भी थीम जैसे आप अप्लाई करते हो तो यहाँ पर जो डेटा यूजेस का ऑप्शन आप लोगों के होम स्क्रीन के ऊपर जो विजेट एक इनेबल हो जाता है। जैसे कि मैंने जो इस थीम को इनेबल किया, देख सकते हैं यहाँ पर विजेट इनेबल हो चुका है। अगर आप लोगों को ये भी थीम पसंद नहीं है या फिर ये विजेट पसंद नहीं है तो आप जो सेकंड भी कर सकते हैं। सभी के नाम आप जो ऊपर देख सकते हैं, सेक्टर फिफ्टी नाम है एक थीम का, एक थीम का भाई यहाँ पर जो है हनी कॉम प्रो देखने को मिल जाता है, एक थीम का जो है pure three D O S देखने को मिल जाता है, और एक लास्ट जो थीम हमारी बचती है उसका जो सेक्टर थर्टीन आप लोगों को देखने को मिल जाता है। तो यार आप कोई भी सेट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं वो जो हमारा इनेबल हो चुका है। अब जो यार आप लोगों को पूरी थीम अप्लाई करनी नहीं है तो आप जो यार इसे जो है मतलब डायरेक्टली भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर जाकर आप लोगों को कस्टमाइज़ के ऊपर आप लोगों को जाकर सिंपली उसी को आप जो है यार यहाँ पर ऐड कर सकते हैं सिस्टम को सिर्फ। बाकी यार आप लोगों को पूरी थीम यहाँ पर ऐड करने की भी ज़रूरत नहीं है। और गाइज यहाँ पर आप लोगों को कुछ भी यहाँ पर ऐड नहीं करना, सिंपली आप लोगों को जो क्लासिक थीम है उसके ऊपर ही करना है। तो भी यहाँ पर एक आप लोगों को सोल्यूशन बता देता हूँ। जैसे कि मैं जो यहाँ पर थीम्स के अंदर जाता हूँ, मैं जो अपना क्लासिक यहाँ पर थीम सिलेक्ट कर लेता हूँ जैसा कि बाय डिफ़ॉल्ट होता है। तो देख सकते हैं क्लासिक मैंने सिलेक्ट किया, बट मेरे फ़ोन के अंदर तो वो जो थीम ऑलरेडी डाउनलोड है तो उसका विजेट जो मुझे यहाँ पर विजेट सेक्शन के अंदर यहाँ पर शो करेगा, जो कि एक थीम का प्योर थ्री डी ओ एस है उसका जो सिर्फ सपोर्ट करता है, बाकी थीम का यहाँ पर नहीं आता। तो आप जो इसी थीम को सिंपली यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। देख सकते हैं मैंने जो उसी को सिर्फ अपने विजेट के ऊपर ऐड कर दिया है। तो इस तरीके से आप जो अपने फ़ोन के अंदर जो डेटा यूजेस को यूज़ कर सकते हैं without root, और आप लोगों को सिंपली यार मेथड से यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी लोगों के कमेंट्स आते थे, इसलिए मैंने जो खास करके वीडियो बना दिया है। और Miui 13 के साथ तो हमें यार ये जो देखने को नहीं मिलने वाला, तो यार आप लोगों को कमेंट करना छोड़ दीजिएगा कि भाई हमें जो Miui 13 के साथ देखने को मिलेगा या फिर नहीं। तो गाइज़ अभी तक जो यार कोई भी यहाँ पर जो है बिल्ड के अंदर तो ऐसा देखने को नहीं मिला जिसके अंदर जो डेटा यूजेस इनेबल हुआ है। तो आप लोगों को इसे भूल जाना है। अगर आप लोगों को यूज़ ही करना है तो इस मेथड से कर सकते हैं या फिर सिक्योरिटी ऐप की मेथड से यूज़ कर सकते हैं। So that's it guys, I hope आप लोगों को छोटी सी ये वीडियो पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ इसकी नेक्स्ट वीडियो में। Take care till then and bye bye.